Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारा नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर जो हमने स्टार्ट किया था दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 15 life processes in living organism. दोस्तों आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। क्योंकि दोस्तों जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, ये चैप्टर की जब शुरुआत की थी मैंने आपको बताया था कि ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको हर चीज बेसिक तौर पे सीखने वाले हो। क्योंकि बायोलॉजी जो होता है, जो आप टेंथ में जाओगे, टेंथ के बाद आप इलेवेंथ में जाओगे, तो बायोलॉजी जब लोगे ना, तो ये चैप्टर आपका रूट होगा, यानी कि बेसिक रूट जिसको बोलते हैं। अगर आपको पता होगा कि किस प्रकार, जैसे कि हमने पहले लेक्चर में देखा था कि रूट जो है पानी को कैसे एब्जॉर्ब करता है रूट प्रेशर से, जाइलम क्या होता है, फ्लोएम क्या होता है, हर चीज मैंने बारीकी से एक्सप्लेन किया था। सेकंड लेक्चर में हमने आपको बताया कि किस प्रकार जो आपके सेल्स होते हैं वो किस प्रकार परफॉर्म करते हैं। साथ ही में आपको मैंने बताया था कि किस प्रकार हमारे जो पर्टिकुलर बॉडी के ऑर्गन्स होते हैं वो कैसे वर्क करते हैं, ये भी चीज मैंने आपको बताया था। एंड साथ ही में किडनी जो होता है वो किस प्रकार फंक्शन करता है, यानी कि एक्सक्रीशन, ठीक है ना, हमारे बॉडी के अंदर यूरिन कैसे बनता है, टॉयलेट आपका कैसे बनता है, ये सभी चीज एक्सप्लेन किया था with the help of diagram also. तो उम्मीद करता हूं आपने जरूर से देखा होगा लेक्चर नंबर 2। आज हमारा तीसरा लेक्चर है और अगेन आज का जो लेक्चर है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक टॉपिक हमें आज पढ़ना है दोस्तों पूरा का पूरा, जो कि है कोऑर्डिनेशन। ये वर्ड दोस्तों नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों मैं किसकी बात कर रहा हूं। देखो कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या होता है पहले ये समझना पड़ेगा बारीकी से। कोऑर्डिनेशन एक ऐसा चीज है, हम ह्यूमन बींग्स की अगर बात करें हम तो करते हैं, लेकिन प्लांट्स भी करते हैं। क्यों कोऑर्डिनेशन जरूरी है? जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों कि चलो कोई क्रिकेट खेलता है, ठीक है ना, आप सभी लोग क्रिकेट खेलते हैं, हमने भी बचपन में क्रिकेट खेला है। तो अगर कोई क्रिकेट खेल रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो जो कैप्टन होगा वो अपने प्लेयर्स जो होते हैं उनको एक डिसीजन देता है कि आप ये करो, आप पहले बैटिंग उतरो, आप दूसरे बैटिंग करो, आप पहला बॉलिंग डालो। तो वो कोऑर्डिनेशन उनके बीच में, यानी कि तालमेल होना, ठीक है ना। कोऑर्डिनेशन का बेसिक मीनिंग क्या हो गया? तालमेल होना, यानी कि एक इंसान दूसरे इंसान से तालमेल बिठा सकता है, कोऑर्डिनेशन कर सकता है। तो यहां पे एक सवाल ये उठता है दोस्तों कि क्या वो तालमेल जो हम लोग अपने मुंह से बोल के करवाते हैं वो तालमेल हमारे बॉडी के अंदर ना हो रहा होगा? क्योंकि जितने भी टाइप के ऑर्गन्स हमारे अंदर है, चाहे आंखें का झपकना, चाहे मैं जो बोल रहा हूं दोस्तों अभी, ये मैं आपको जो बोल रहा हूं दोस्तों, ये कैसे बोल रहा हूं, ये मेरा ब्रेन इसको कंट्रोल कर रहा है, यानी कि मेरे ब्रेन में और जो मेरा जबान है जीभ में, और जो मेरा वोकल कॉर्ड से आवाज जो आ रही है, यहां से जो फेरिंग्स में से, लैरिंग्स में से जो आवाज आ रही है, वो उसके बीच में कोऑर्डिनेशन होगा, तभी तो मैं जो चाह रहा हूं वो बोल पा रहा हूं। ऐसा तो नहीं है ना कि मैं कुछ भी बोल रहा हूं यहाँ पे आके, ठीक है ना, जैसे जानवर बोलते हैं, ठीक है ना, कुछ भी बोल लेते हैं, हमको समझ में आता नहीं है, लेकिन मैं जो बोल रहा हूं वो आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि वो मेरा एक ब्रेन जो है वो कोऑर्डिनेट कर पा रहा है। करेक्ट बात है दोस्तों कि वो जो है वो कोऑर्डिनेट कर पा रहा है। तो ये चीज को हम लोग बोलते हैं कोऑर्डिनेशन, यानी कि जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स है चाहे एक्सटर्नल ऑर्गन्स है, अभी ये हाथ को मैं ऐसे ऐसे हिला पा रहा हूं, ये बोर्ड के ऊपर मैं कुछ लिख पा रहा हूं, ये क्या है, कोऑर्डिनेशन की वजह से ही तो हो रहा है। तो आप इमेजिन करो कि हमारे ब्रेन में और ये जो ऑर्गन्स हमारा जो चलता है, उसमें कोऑर्डिनेशन ना हो तो क्या ये हाथ अगर मुझे इसको ऐसा हिलाना होगा, ये वन टू थ्री फोर करना होगा, या ऐसे ऐसे करना होगा, ये डांस कराना होगा, कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। यानी कि एक सिंगल मूवमेंट, चाहे हमारा दिल का धड़कना हो, चाहे लंग्स से ऑक्सीजन लेना हो, चाहे मुझे कुछ बोलना हो, हर चीज दोस्तों ब्रेन कोऑर्डिनेट कर रहा है। ये चीज ध्यान में रखना है। तो इसी को बोलते हैं कोऑर्डिनेशन। ये तो ह्यूमन बींग्स की और एनिमल्स की बात हो गई। सेम उसी प्रकार प्लांट्स में भी कोऑर्डिनेशन होता है कि प्लांट जो है पानी एब्जॉर्ब करता है, रूट्स पानी एब्जॉर्ब करता है, लीव्स तक भेजता है, लीव्स खाना बनाता है, फिर फ्लोएम उसको भेजता है, करेक्ट है। ये कैसे हो रहा है यार? ये कोई तो उसको होगा जो सिग्नल दे रहा होगा, कंट्रोल कर रहा होगा, कोऑर्डिनेट कर रहा होगा। तो यही सब चीजें जो है आज हम लोग डिस्कस करने वाले। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि बारीकी से बताता हूं, कंसेप्चुअल नॉलेज बताता हूं, छोटा टॉपिक को बड़ा करके बताता हूं, ताकि आपको ईच एंड एवरी पॉइंट जो है समझा सकूं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे एंड ऐसे ही हमारे जो लेक्चर्स वीडियो हम आपके लिए डालते हैं कंसेप्चुअल नॉलेज वाले, ये आप समझने की कोशिश करोगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कोऑर्डिनेशन। तो जैसे मैंने बोला, कोऑर्डिनेशन हमारे लाइफ में सिस्टमैटिक चीजें होने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। बहुत सारी चीजें सिस्टमैटिक चलनी चाहिए, ऑर्गन्स टू ऑर्गन्स कम्युनिकेट करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि हमने ऑक्सीजन लिया तो ऑक्सीजन लेने के बाद वो हमारे नोज के थ्रू कहाँ जा रहा है, फैरिंग्स में जा रहा है, लाइनिंग्स में, लैरिंग्स में जाने के बाद लंग्स में जा रहा है, लंग्स के बाद वो एल्वियोलाई जो मैंने आपको बताया था एल्वियोलाई में जा रहा है, वहां से उसके बाद वो ब्लड में जा रहा है, ब्लड के बाद सेल में जा रहा है, सेल के बाद वो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर रहा है, फिर वहां से हमारे लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड फिर से आया, कार्बन डाइऑक्साइड को हमने करके निकाल दिया, नाक से निकाल दिया, मुंह से निकाल दिया। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो हुआ ये एक तालमेल की वजह से हुआ, ये कोऑर्डिनेशन की वजह से हुआ। इसके लिए कोऑर्डिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लाइफ में। लेकिन सबसे पहले हम लोग जो कोऑर्डिनेशन पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम लोग प्लांट्स के केस में कि प्लांट्स में किस प्रकार कोऑर्डिनेशन होता है। एनिमल्स के बारे में बताऊंगा कौन करवाता है कोऑर्डिनेशन, ब्रेन, और एक ऐसा एक ऑर्गन है, सेल है जो करवाता है न्यूरॉन्स, ये मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे प्लांट्स के केस में। तो प्लांट्स में क्या होता है कि अगर बात करें तो plants do not have any specific organ. जैसे कि हमारे में मैंने आपको बताया कि अभी अभी न्यूरॉन्स है, ब्रेन है, नर्वस सेल है, नर्वस सिस्टम है हमारे में, ठीक है ना, नर्वस सिस्टम बोलते हैं ना हम लोग। लेकिन प्लांट की अगर बात करें, there are no specific organ, there are no specific cells, there are no specific nervous system कि वो उधर से ऑपरेट कर पाए और बहुत सारे एक्टिविटीज कर पाए, ठीक है ना। तो कुछ भी ऐसा नहीं है। लेकिन ये जो भी प्लांट्स के अंदर जो मूवमेंट्स होते हैं वो मूवमेंट्स क्या होते हैं, इंटरनल मूवमेंट होते हैं। मूवमेंट्स जो होते हैं वो इंटरनल मूवमेंट होते हैं एंड वो किसी चीज की वजह से होते हैं, ठीक है ना, इंटरनल, ठीक है ना, इंटरनल मूवमेंट्स होते हैं और वो किसी चीज की वजह से हो रहे हैं। तो वो किस चीज की वजह से हो रहे हैं, तो यहाँ पे there are so many types of movement जो कि होते हैं इंटरनल मूवमेंट की वजह से एंड साथ ही में responsiveness to stimuli की वजह से। अब responsiveness to stimuli का मतलब क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा। responsiveness to stimuli, ये चीज ध्यान से देखो दोस्तों, मैं समझाने की पूरी कोशिश करूंगा यहाँ पे। अब responsiveness to stimuli का मतलब क्या होता है, जैसे कि एग्जांपल अगर मैं बताऊं, आपने ना एक प्लांट बचपन में देखा होगा या फिर नहीं देखा होगा तो अभी आपका बचपन ही चल रहा है, आप जाके देख लो दोस्तों, कहीं बाहर अगर अवेलेबल होगा, उसको बोलते हैं छुई मुई का पेड़, ठीक है ना, मिमोसा प्लांट बोलते हैं। इंग्लिश में अगर मैं बात करूं तो उसको बोलते हैं मिमोसा प्लांट, ठीक है ना, मिमोसा प्लांट बोलते हैं, छुई मुई बोलते हैं हिंदी में। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब भी आप उसको छुओगे ना, उसकी पत्तियों को जब छुओगे, तो फॉर एग्जांपल उसका पत्ती इस तरफ है, तो जैसे आपने छुआ तो अपना डायरेक्शन को चेंज कर लेगा, वो उस तरफ मुड़ जाएगा, तो उसको बोलते हैं छुई मुई। क्यों छुई मुई नाम रखा कि जैसे हम लोग छूते हैं ना किसी, जैसे कोई इंसान होता है छुआ तो अरे यार, दुख रहा है मेरे को, ऐसा वाला बोलते हैं ना, तो उसको भी प्लांट को ऐसे ही जानबूझ के नाम दिया गया है ताकि हम लोग अगर उसको छुएंगे तो अपना डायरेक्शन को चेंज कर लेता है, वो हट जाता है, क्लोज कर लेता है, अपनी पत्तियों को क्लोज कर लेता है, यानी कि वो स्टिमुलाई के ऊपर काम करता है, यानी कि responsiveness to stimuli. जैसे कि किसी ने उसको टच किया तो उसको महसूस हो गया। कैसे महसूस हुआ? बिकॉज उसके अंदर भी रिसेप्टर्स है, उसके अंदर भी क्या है, सेल्स है, उन्होंने महसूस किया और उसके वजह से उसने रिस्पॉन्स किया, रिस्पॉन्स करके उसने अपने आप को क्लोज कर लिया या फिर अपने आप का मूवमेंट कर लिया। तो वो जो मूवमेंट हुआ वो इंटरनली हुआ एंड साथ ही में वो मूवमेंट क्यों हुआ? बिकॉज ऑफ द कोऑर्डिनेशन. ठीक है दोस्तों, जैसे कि हम लोग को कोई पीछे से मारते हैं ना, बचपन में हम लोग बहुत खेलते हैं, लाइक पीछे से मार के जाते हैं, लाल बत्ती करके जाते हैं, ठीक है ना। ये सब मैं क्यों यूज कर रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों हमें, हम, मेरा भी ज्यादा एज हुआ नहीं है, ये सब चीज हम लोग कभी भी मतलब दो चार साल पहले भी करते थे, ठीक है ना, कॉलेज के दिनों में। तो नॉर्मली क्या होता था कि जब भी हम लोग को कोई पीछे से मारेगा, करेक्ट है, तो हम लोग को एक महसूस होता है यार यहाँ पे किसी ने मारा, तो यहाँ पे हम लोग को एक महसूस होता है। क्या महसूस होता है कि किसी ने तो टच किया, हमने देखा क्या उसको, हमने देखा क्या सामने वाले इंसान को किसी ने मार के गया, नहीं देखा, लेकिन फिर भी हम लोग को महसूस हुआ कि किसी ने मुझे यहाँ पे टच करके गया, क्योंकि यहाँ पे क्या है, स्किन है, स्किन के अंदर होते हैं रिसेप्टर्स, न्यूरॉन्स होते हैं, वो मैं बात करूंगा आगे जाके जब हमारा ह्यूमन बींग्स का टॉपिक शुरू होगा, अभी तो प्लांट्स चल रहा है, तो वो हमें महसूस हुआ अंदर से। तो सेम उसी प्रकार प्लांट्स को भी महसूस होता है यहाँ पे because of responsiveness to stimuli. तो ऐसे ही बहुत सारे अलग अलग मूवमेंट्स होते हैं इसके अंदर, वो मूवमेंट्स क्या होते हैं हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो मूवमेंट है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं ट्रॉपिक मूवमेंट। मैं आपको एक एक वर्ड का मीनिंग बताऊंगा दोस्तों, टेंशन नहीं लेना है आप लोग। तो इसको हम लोग बोलेंगे ट्रॉपिक मूवमेंट। तो ट्रॉपिक मूवमेंट का बेसिक मीनिंग क्या हो गया कि अगर कोई भी प्लांट जो होता है, कोई भी पार्ट जो होता है प्लांट का, कोई भी हिस्सा हो सकता है, ब्रांचेस, फ्रूट, फ्लावर्स, लीव्स, कुछ भी पार्ट ऐसे होता है, अगर किसी बाहरी रूप से उसको किसी ने टच किया एक्सटर्नल तरीके से, यानी कि अगर ट्रॉपिक मूवमेंट का मतलब यह होता है कि अगर किसी ने उसको एक्सटर्नल तरीके से टच किया, या फिर उसको हम लोग स्टिमुलस भी बोलते हैं, एक्सटर्नल टच बोल लो या फिर स्टिमुलस बोल लो, तो उसके वजह से अगर उसने अपने पार्ट को, यानी कि एक तरीके से अपना जो भी बॉडी ऑर्गन होगा, लीव्स, ब्रांचेस, फ्रूट्स, जो भी होगा, उसको अगर उसने मूव कर दिया तो वो जो मूवमेंट होगा उसको हम लोग बोलेंगे ट्रॉपिक मूवमेंट। ये आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों, यही इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि अगर आपको कोई पूछता है what do you mean by tropic movement, तो आप यही बोल देना क्लियरली कि ट्रॉपिक मूवमेंट मतलब ये है कि अगर किसी पार्ट ऑफ प्लांट्स को कोई भी टच करता है बाहरी रूप से, एक्सटर्नल तरीके से, तो वो जो मूवमेंट करेगा वो रहता है ट्रॉपिक मूवमेंट। क्लियर है दोस्तों? ओके, तो ये हो गया number one type of movement. Second type of movement जो हमें पढ़ना है प्लांट्स के केस में, जो कि अगेन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है फोटोट्रॉफिक मूवमेंट। और ये इसका एग्जांपल बहुत ही बेहतरीन बताने वाला हूं, आप ध्यान से देखोगे तो फोटोट्रॉफिक मूवमेंट, तो फोटोट्रॉफिक मूवमेंट का मतलब क्या होता है? अब जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, फोटोट्रॉफिक मूवमेंट में आपने सनफ्लावर देखा है, सनफ्लावर, ठीक है ना, सूर्यमुखी बोलते हैं उसको हिंदी में आई गेस, ठीक है ना। सनफ्लावर जो होता है फॉर एग्जाम्पल ईस्ट ये है, ठीक है ना, मैं इमेजिन कर रहा हूं कि लेट सपोज ये जो डायरेक्शन है ईस्ट है, ठीक है ना, तो ये ईस्ट है, तो यहाँ पे सूरज है, ठीक है ना, समझ लो ये वाला हाथ जो है मेरा, ये वाला हाथ जो है सूरज है और ये मेरा सनफ्लावर है। तो जब भी सूरज उगता है दोस्तों तो सनफ्लावर का नाम इसलिए ही नहीं पड़ा है सनफ्लावर, क्योंकि उसके पास एक ऐसा मोमेंट है कि वो फोटोट्रॉफिक है। फोटोट्रॉफिक मतलब, फोटो का मतलब होता है लाइट, तो लाइट जहां पे पड़ती है वो उस हिसाब से मूव होता है। यानी कि अगर समझ लो सूरज इस तरफ है एंड ये मेरा सनफ्लावर है एंड वो धीरे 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 सूरज जो मूव हो रहा है, तो ये जो सनफ्लावर का जो मूव होता है ना, सूरज की तरफ जो देख रहा है, यानी कि लाइट को ले रहा है, फोटोट्रॉफिक, यानी कि जब ये सन ईस्ट से लेकर वेस्ट में डूबने के लिए जाएगा तो ये जो होगा सनफ्लावर उसका भी मुंह का डायरेक्शन चेंज होएगा। यानी कि अगर सुबह सुबह आपने देखा होगा कि जो फूल होगा यानी कि सनफ्लावर का जो मुंह इस तरफ होगा, तो आप शाम को देखोगे तो उसका मुंह जो है इस तरफ होगा, यानी कि उल्टे डायरेक्शन में होगा। क्यों हुआ? क्योंकि उसने क्या किया, मूवमेंट किया अपना। क्यों मूवमेंट किया? बिकॉज ऑफ फोटो, यानी कि लाइट। तो लाइट के हिसाब से जो भी part of the plant move करते हैं, इधर से उधर जाते हैं, मतलब चलते तो नहीं है लेकिन अपना पार्ट को टर्न कर ले, चेंज कर ले, पोजीशन को चेंज कर ले, तो ऐसे टाइप के जो मूवमेंट्स होते हैं दोस्तों उसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, पार्ट्स ऑफ द प्लांट. यानी कि जो भी responsiveness to stimuli वो लोग करते हैं with respect to the light, photo light की वजह से जो भी responsiveness to stimuli करते हैं, अपने बॉडी के अंदर मूवमेंट लाते हैं, तो ऐसे टाइप के मूवमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एक तरीके से बोलते हैं फोटोट्रॉफिक मूवमेंट। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और टाइप का मूवमेंट है जो कि अगेन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोट्रॉपिक मूवमेंट। ठीक है, हाइड्रोट्रॉपिक मूवमेंट, और इसको एक और नाम से जाना जाता है दोस्तों जिसको हम लोग बोलते हैं gravitropic, gravity tropic, gravity gravity tropic movement. ठीक है ना। अब ये थोड़ा नाम से आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूं। ये हाइड्रोट्रॉपिक बोल लो, ग्रेविटी ट्रॉपिक बोल लो। हाइड्रो का मतलब होता है पानी, ठीक है ना, और ग्रेविटी तो आपको पता ही है, ग्रेविटी आपका अर्थ के ऊपर एक ग्रेविटी है। अब सवाल ये है यहाँ पे कि इसका मीनिंग क्या हुआ, ये जो मूवमेंट है वो क्या है, मतलब प्लांट्स में इसका क्या रोल है। तो जैसे कि आपको पता है कि जो प्लांट होते हैं उसका जो जड़ें होती है, रूट्स जो होते हैं, रूट, वो नीचे की तरफ ही क्यों ट्रैवल करते हैं, कभी सोचा है दोस्तों? ये जो रूट होते हैं जमीन के अंदर जब जाते हैं, तो फॉर एग्जांपल ये मेरा जमीन था, ये पेड़ है समझ लो, इसके जो रूट होंगे वो जमीन के अंदर ही क्यों जाते हैं, वो उठ, उठ के वापस ऊपर क्यों नहीं आते, क्यों? ऑब्वियसली सीधा सीधा रीजन है, सिंपल सा बच्चों वाला रीजन है। क्या रीजन है कि ग्रेविटी उसको नीचे खींच रहा है, दैट्स वाई वो नीचे की तरफ जाते हैं। ये हो गया सबसे पहला सवाल का जवाब कि ग्रेविट्रॉपिक मूवमेंट क्या होता है, यानी कि ऐसा मूवमेंट प्लांट का पार्ट, यानी कि रूट भी तो प्लांट का ही पार्ट है, तो पार्ट ऑफ प्लांट जो होता है उसका मूवमेंट अगर विथ रिस्पेक्ट टू ग्रेविटी, यानी कि ग्रेविटी के साथ साथ अगर जाता है तो वो मूवमेंट को हम लोग बोलेंगे ग्रेविट्रॉपिक मूवमेंट, सिंपल सी बात। लेकिन हाइड्रोट्रॉपिक मूवमेंट का मतलब क्या हुआ, पानी वाला मूवमेंट। तो अगेन यहां पे भी सेम इंपॉर्टेंट वही चीज है कि जो रूट्स होते हैं रूट्स क्या करते हैं, पानी की तलाश में होते हैं, क्योंकि रूट का काम वही है कि to absorb the water and send it to the xylem so that xylem can send it to the leaves, so that leaves can prepare their food, so that जो फ्लोएम होगा वो पानी को, फूड को पहुंचाएगा अलग अलग पार्ट्स तक। ये आपको बेसिक चीज मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। अब ये जो रूट्स है आप देखोगे, ये जो रूट्स है वो पानी की तलाश में रहते हैं। तो लेट सपोज पानी यहाँ पे प्रेजेंट है, नीचे कहीं पे प्रेजेंट है, होता है ना जमीन के अंदर पानी होता है, तो रूट्स क्या करेंगे, पानी की तलाश तलाश में नीचे नीचे जाएंगे, यानी कि वो भी क्या कर रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं। यानी कि कोई भी पार्ट ऑफ प्लांट अगर पानी के लिए, पानी के लिए तरस रहा है, पानी के साथ साथ जाने की कोशिश कर रहा है और पानी के वजह से अपना डायरेक्शन को चेंज कर रहा है, मूवमेंट कर रहा है, तो ऐसे टाइप के मूवमेंट को हम लोग बोलेंगे हाइड्रोट्रॉफिक मूवमेंट। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चार टाइप के मूवमेंट जो मैंने आपको बताया, ये बहुत ही सिंपल तरीके का मूवमेंट था, ये आपको समझ में आ गया होगा। एक और बेहतरीन टाइप का मूवमेंट है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूं, जो कि है हमारा तीसरा हो गया, चौथा मैं आपको बताना, तीसरा मतलब ये दोनों एक ही थे लगभग ऑलमोस्ट, मतलब इसको आप अलग अलग भी लिख सकते हो लेकिन कोई बात नहीं, आप एक ही साथ लिख सकते हो। चौथा जो टाइप ऑफ मूवमेंट है जिसको हम लोग बोलते हैं कीमोट्रॉफिक मूवमेंट। नाम से थोड़ा बहुत पता चल रहा है, कीमो का मतलब होता है केमिकल, ठीक है ना, कीमोट्रॉपिक मूवमेंट। चलो इसको देख लेते हैं कीमोट्रॉपिक मूवमेंट क्या है। तो कीमोट्रॉपिक मूवमेंट की अगर मैं बात करूं दोस्तों, बहुत ही सरल इसका जवाब है दोस्तों, इसका सरल मतलब डेफिनेशन अगर मैं बात करूं तो कीमोट्रॉपिक मूवमेंट ऐसा मूवमेंट होता है अगर मेरा कोई भी प्लांट का पार्ट दोस्तों कुछ मूवमेंट करता है because of some specific chemicals, यानी कि कोई केमिकल्स के वजह से। अब केमिकल्स बाहर से तो नहीं आएगा, केमिकल्स अंदर ही होता है, बिकॉज वी नो दो हमारा शरीर, प्लांट्स का शरीर, हर एक चीज केमिकल से ही तो बना है, पूरी दुनिया केमिकल से बनी है यार, एलिमेंट्स सोडियम हाइड्रोजन क्या है, ये केमिकल ही तो है। यानी कि अगर कोई भी केमिकल वाला चीज ऐसा प्रेजेंट है जिसकी वजह से प्लांट अपना मूवमेंट दिखा रहा है, तो उसको हम लोग बोलेंगे कीमोट्रॉफिक मूवमेंट। एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं दोस्तों, यहां पे क्या होता है कि जो पोलन ग्रेन्स होते हैं, ठीक है ना, आपने देखा होगा कि पॉलिनेशन टेक्निक क्या होता है कि पोलन ग्रेन्स जो होते हैं, यानी कि जो दाने दाने जो स्ट्रक्चर होते हैं किसके ऊपर, अब आपको थोड़ा सा और डिटेल में बताता हूं कि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको नहीं पता होगा पोलन ग्रेन्स क्या होता है। यहाँ पे थोड़ा टाइम लूंगा मैं बताने की, क्या लूंगा, हिबिस्कस का प्लांट देखा है, सूर्य नहीं क्या बोलते हैं उसको, शू फ्लावर बोलते हैं, इंग्लिश में एक और नाम है शू फ्लावर, हिबिस्कस बोलते हैं, रेड कलर का फ्लावर होता है, आपने देखा होगा, ठीक है ना। मैं आपको डायग्राम थोड़ा सा बनाने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। एक पंखुड़ी इधर, फिर बीच में एक डंडी ऐसा निकली रहती है, उसमें ऐसे ऐसा ऐसा निकला रहता है, ऐसा आपने देखा होगा। और यहाँ पे छोटे छोटे पोल्स येलो कलर के रहते हैं, ठीक है, और ऐसा करके बहुत सारे पंखुड़ी रहते हैं रेड रेड कलर के, ठीक है ना। मेरा डायग्राम थोड़ा खराब है दोस्तों, तो इमेजिन कर लेना। तो इस प्रकार का आपने फूल देखा है दोस्तों, इसके अंदर से एक डंडी निकलती है रेड कलर वाली, रेड कलर का प्लांट रहता है, फ्लावर रहता है, हिबिस्कस भगवान को चढ़ाते हैं उसको, आपने देखा होगा दोस्तों, ठीक है ना। तो ये जो हिबिस्कस का फ्लावर रहता है, इसके अंदर ये येलो येलो क्या होता है, एक दाने दाने जैसे स्ट्रक्चर यहाँ पे ऊपर प्रेजेंट रहते हैं, इसी को बोलते हैं पोलन ग्रेन्स। एंड वो पोलन ग्रेन्स क्या होते हैं, मेल के ऑर्गन्स होते हैं, यानी कि मेल गैमेट होते हैं। तो ये क्या करते हैं, मेल गैमेट जो होते हैं ये इसके अंदर ओव्यूल्स जो होता है उसके अंदर जाने की कोशिश करते हैं, ओवरी के अंदर, सो दैट मेल और फीमेल मिल सके और एक जर्मिनेशन कर सके, रिप्रोडक्शन कर सके इसके लिए, ठीक है। तो वो जो ओव्यूल के अंदर जा रहा है वो क्या है, एक तरीके से केमिकल वाला चीज है। तो वो जो मूवमेंट करेगा, पोलन ग्रेन्स जब जाएगा इसके अंदर बिकॉज ऑफ मूवमेंट, तो वो जो मूवमेंट रहेगा ये केमिकल तरीके का मूवमेंट है, इसके लिए इसको हम लोग बोलेंगे कीमोट्रॉफिक मूवमेंट।
क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। वैसे ही बहुत सारे और भी मूवमेंट है जो आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको याद रखने हैं। जैसे कि आपको बताऊं यहाँ पे कि कुछ मूवमेंट्स ऐसे होते हैं जो ग्रोथ करते हैं, जैसे कि प्लांट में आपने देखा होगा कि उसकी हाइट बढ़ती है, ठीक है ना, उसकी हाइट जो है वो बढ़ रही है, अपने आप बढ़ती है, कोई कोई खींच रहा है क्या ऊपर से उसको? आप छोटे देखोगे जैसे प्लांट होगा तो आप देखोगे तो एक महीने में इतना रहेगा, दो महीने में इतना हो जाएगा, चार महीने में दस पाँच साल बाद देख लो कोई बड़े बड़े प्लांट भी होते हैं, बहुत हाइटेड हाइटेड प्लांट भी होते हैं। यानी कि हर साल अगर बात करें टाइम के अकॉर्डिंगली बात करें, अकॉर्डिंग टू द टाइम इनकी जो हाइट होती है, जो ग्रोथ होती है वो क्या होती है दोस्तों, बढ़ती है। तो अगर इनकी हाइट जो है दोस्तों बढ़ रही है, ग्रोथ जो है इनकी बढ़ रही है दोस्तों, इसका मतलब क्या हो रहा है कि वो कहीं ना कहीं मूवमेंट कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू ग्रोथ। तो अगर कोई भी ऐसा टाइप का ग्रोथ हो रहा है, यानी कि ऐसा टाइप का मूवमेंट हो रहा है जिसकी वजह से उसकी हाइट बढ़ रही है अपवर्ड्स, तो उसको हम लोग बोलेंगे ग्रोथ रेलेवेंट मूवमेंट, ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करने वाला मूवमेंट बोलेंगे। क्लियर है? एंड वैसे ही मिमोसा का एग्जांपल तो मैंने दिया था, responsiveness to stimuli वाला, ये तो मैंने आपको दिया था। एंड जिसमें ये क्या होता है कि जैसे ही आप उसको छुओगे वो टाइप के लीव्स को, वो टाइप के प्लांट्स को, तो वो अपना डायरेक्शन को चेंज कर लेता है। और यही जो टाइप का ग्रोथ होता है इसको हम लोग बोलते हैं ग्रोथ रिलेवेंट मूवमेंट, ठीक है ना। कुछ ऐसे स्पेसिफिक मूवमेंट होते हैं जिसमें क्या होता है, मूवमेंट नहीं हो पाते, मतलब ये ग्रोथ इररिलेवेंट होते हैं, इसमें ग्रोथ प्रॉपरली परफॉर्म नहीं हो पाता, यानी कि प्लांट्स जो है अपना जो सेल का जो ये शेप होता है वो चेंज नहीं कर पाते हैं। एंड बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स जो है देखने होते हैं, ठीक है ना। तो कभी कभी ऐसा होता है कि हार्मोन्स प्लांट्स के अंदर जो होते हैं, जैसे हमारे अंदर ग्रोथ हार्मोन है तो किसी किसी का हाइट कम रह जाता है, क्यों? क्योंकि हार्मोन्स इतने ज़्यादा नहीं है। तो वैसे प्लांट्स में किसी किसी के हार्मोन्स डेवलप नहीं हो पाते तो उनकी भी हाइट थोड़ी कम रह जाती है, तो वो क्या होता है, ग्रोथ इररिलेवेंट मूवमेंट्स में कंसिडर किया जाता है, और कुछ नहीं दोस्तों। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये पर्टिकुलर चीज आपको बहुत ही आसानी से मैंने समझाने की कोशिश की है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे एक और टॉपिक मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो कि अगेन एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये हमने पढ़ लिया कि कोऑर्डिनेशन प्लांट्स में कैसे होता है, इतने सारे टाइप के मूवमेंट्स होते हैं उसके अंदर, इतने सारे टाइप में कोऑर्डिनेशन हो रहा है, करेक्ट है। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार ह्यूमन बीइंग में कोऑर्डिनेशन होता है, जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देख लेना दोस्तों। फिर हमारा आज का लेक्चर को स्टॉप कर दूंगा। I know थोड़ा सा बड़ा लेक्चर हो रहा है, बट डोंट वरी, ये टॉपिक कर लो, फिर हमारा कोऑर्डिनेशन टोटली कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम लोग आगे जाके जो नया लेक्चर लेकर आएंगे तो उसमें एक न्यू चैप्टर, न्यू टॉपिक की शुरुआत करेंगे, क्योंकि चैप्टर तो बहुत बड़ा है, इसको टाइम लगेगा कंप्लीट करने में, तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इस पर्टिकुलर चीज को मैं रफ कर देता हूं आप लोग के लिए, ठीक है। फिर हम जाएंगे कोऑर्डिनेशन इन एनिमल्स, ठीक है, यानी कि ह्यूमन बींग्स, एनिमल्स की बात नहीं, मतलब ह्यूमन बींग्स के बारे में चर्चा करेंगे, उसमें एनिमल्स भी कवर हो जाते हैं, ठीक है। चलो देख लेते हैं क्या क्या है। ओके, हेडिंग डाल देते हैं सबसे पहले, सबसे पहले हेडिंग डाल देता हूं दोस्तों आपके लिए, ठीक है। मार्कर चेंज कर लेता हूं, ठीक है। क्या नाम है, मैंने बोला आपको कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमंस या फिर ह्यूमन बीइंग लिख लो, ठीक है, ह्यूमंस लिख दिया मैंने, चलो ठीक है। कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमंस, तो ह्यूमन में कैसे किस प्रकार कोऑर्डिनेशन होगा ये सबसे पहले हम लोग को डिस्कस करना है। प्लांट्स के बारे में तो आपने समझ लिया, बहुत सारे टाइप के मूवमेंट्स मैंने आपको बता दिया। <coughs> बहुत सारे टाइप के मूवमेंट आपको मैंने बता दिया एंड क्लियर करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा, पूरी मैं उम्मीद कर रहा हूं। अब मैं बात करूंगा कोऑर्डिनेशन ह्यूमन बीइंग में या फिर ह्यूमंस की अगर मैं बात करूं तो कैसे होता है। तो ह्यूमंस में जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि there are some specific organs. Human में कोऑर्डिनेशन करवाने के लिए क्या होते हैं, एक स्पेसिफिक ऑर्गन्स पहले से ही डिसाइडेड है, स्पेसिफिक ऑर्गन्स होते हैं और वो ऑर्गन्स को हम लोग बोलते हैं दोस्तों नर्वस सिस्टम, ठीक है। वो ऑर्गन को हम लोग क्या बोलते हैं, नर्वस सिस्टम। लेकिन ये नर्वस सिस्टम की बात हम लोग बाद में करेंगे, जिसमें हम लोग अलग अलग टाइप के नर्वस सिस्टम क्या होते हैं, central nervous system, peripheral nervous system, autonomous nervous system होते हैं, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर. लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं कि कोऑर्डिनेशन किस प्रकार होता है। अब ह्यूमन बींग्स में कोऑर्डिनेशन का मतलब एग्जैक्टली क्या होता है, ये हम लोग आपको बताने की कोशिश करें। लेट्स सपोज जैसे मैंने बोला कि मैं अभी कुछ बोल रहा हूं, मैं आपको जो भी बोल रहा हूं दोस्तों वो कौन कोऑर्डिनेट कर रहा है कि मैं आपको जो बोल रहा हूं वो आपको समझ में आया, मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आपको कोऑर्डिनेशन बोलने की कोशिश कर रहा हूं, तो जो भी मैं बोल रहा हूं ये मैं अपने दिमाग से कंट्रोल कर पा रहा हूं। यानी कि कहीं ना कहीं there is a coordination with my brain and with my throat, यानी कि जो भी मैं बोल पा रहा हूं जबान के हेल्प से या फिर वोकल कॉर्ड से मेरा जो आवाज निकल रहा है, तो कहीं ना कहीं उनके बीच में एक तालमेल है, कोऑर्डिनेशन है, तभी तो मैं बोल पा रहा हूं। तो ये जो कोऑर्डिनेशन है, या फिर अगर मैं जो चीज लिखने की कोशिश कर रहा हूं, चलो मैंने अपना नाम लिख दिया, ठीक है ना, राहुल जायसवाल, तो मैंने अपना नाम लिख दिया, कहीं ना कहीं मेरे आंखों में, मेरे हाथों में और मेरे ब्रेन में कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन है कि आपको अपना नाम लिखना है, राहुल जायसवाल लिख दिया उसने। तो ये क्या हुआ, ब्रेन ने हाथ को एक सिग्नल भेजा। ब्रेन ने क्या बोला, हाथ को बेटा जा और एक सिग्नल दे रहा हूं तेरे को मैं, तो वो सिग्नल हाथों ने समझा कि वो सिग्नल क्या है, और वो समझने के बाद उसने लिख दिया राहुल जायसवाल। और उसको करने में हेल्प किसने किया, आंखों ने, क्योंकि कहां लिखना है वो भी तो इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी आंखें बंद रहेगी और आपको लिखने की कोशिश करना है और मैं बोलूंगा कि चलो ये एक बॉक्स है, ठीक है, ये एक बॉक्स है, मेरा ब्रेन बोल रहा है कि ये बॉक्स में अपना नाम लिख के दिखा, तो समझ लो मेरी आंखें बंद है तो मैं लिखने की कोशिश करता हूं। देखो आपके सामने मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूं, तो समझ लो कि मैंने बॉक्स बनाया था, मुझे पता नहीं एग्जैक्टली कहां पे, लेकिन मैं कोशिश करता हूं लिखने की, चलो मैं लिख देता हूं राहुल, ठीक है, फिर चेक करता हूं, देखो बॉक्स में प्रॉपर तरीके से नहीं आया, लेकिन अगर मैं वही चीज देख के कर पा रहा हूं, मतलब मेरा कोऑर्डिनेशन अभी हो रहा है आंखों से, तो देख के करूंगा तो मैं प्रॉपर तरीके से नाम अपना लिख पा रहा हूं बॉक्स में। यानी कि अगर मैं कोई भी स्पेसिफिक ऑर्गन्स के बीच में तालमेल अगर बिठा लेता हूं, कोऑर्डिनेशन कर पाता हूं, तो एग्जैक्टली हम जो करना चाहते हैं वो मैं कर सकता हूं। यही चीज है हमारा कोऑर्डिनेशन, एंड वो करने में हेल्प कौन करता है, हमारा ब्रेन, जो कि कनेक्टेड है हर पार्ट ऑफ द बॉडी से, एंड वो जो बॉडी पार्ट से कनेक्टेड है उसको कंट्रोल कौन करता है, हमारा नर्व कंट्रोल। नर्व कंट्रोल यानी कि पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम। एंड ये जो नर्व कंट्रोल होता है इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो माना जाता है कोऑर्डिनेशन करने के लिए, जिसको हम लोग बोलते हैं नर्व सेल, या फिर इसको बोला जाता है न्यूरॉन्स। अब ये न्यूरॉन्स क्या होता है ये मैं डायग्राम आपको बताऊंगा तो आपको थोड़ा और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल ही स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने ये चीज सीख लिया इलेवन ट्वेल्थ आपका बेसिक चीज आराम से क्लियर हो जाएगा, इतना मेरी गारंटी है दोस्तों। तो ध्यान से देखिए जो भी चीज मैं आपको कराने जा रहा हूं अभी, ठीक है ना।
अब यहाँ पे सबसे पहले चीज मैं ये न्यूरॉन्स जो है इसका मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं आप लोग के लिए। तो किस प्रकार न्यूरॉन्स का डायग्राम है, ठीक है। लेट्स सपोज ये मैं थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूं। ये सेल्स होते हैं इस प्रकार, ठीक है, आप ध्यान से देखिए थोड़ा सा, ये सेल्स होते हैं इस प्रकार, ठीक है ना। और यहाँ पे कुछ निकले रहते हैं इसे एक्सॉन्स, एक्सॉन्स टर्मिनल, और यहाँ पे एक तरीके से कुछ अरेंजमेंट इस प्रकार होते हैं, ठीक है, ठीक है, इस प्रकार से अरेंजमेंट होते हैं। यहाँ पे उसका एक न्यूक्लियस होता है, ठीक है, ये न्यूक्लियस दिखा देता हूँ। अब ये एग्जैक्टली होता है, इसका क्या नेमिंग कर देता हूँ मैं। सबसे पहले मैं ये कुछ डायग्राम जो है इसको मैं कंप्लीट कर दूं। आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको पता चलेगा कि मैं एग्जैक्टली क्या बना रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे ये होते हैं डेंड्राइट्स, यहाँ पे मैं नेमिंग करता हूँ उसका डेंड्राइट्स, ठीक है, डेंड्राइट्स हो गए, ये उसका हो गया न्यूक्लियस, ठीक है। आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा, आप ध्यान से देखिएगा, हर चीज आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, आपको टेंशन नहीं लेना है। This is the cell body, this is the cell body and the most important thing is the node. This is the node point, हर एक में नोड होते हैं, ठीक है, this is the node point, ठीक है, नोड्स, ठीक है, नोड्स होते हैं, ठीक है। और ओके, ये होता है आपका एक्सॉन टर्मिनल, ठीक है ना, ये होता है एक्सॉन टर्मिनल, एक्सॉन टर्मिनल, ठीक है। ये डायग्राम मैंने बना लिया। अभी ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं कि एग्जैक्टली है क्या। इसको बोलते हैं हम लोग न्यूरॉन। ये क्या है, एक नर्व सेल है, नर्व सेल, या फिर इसको बोलते हैं हम लोग न्यूरॉन्स। आम भाषा में क्या बोलते हैं इसको हम लोग न्यूरॉन्स बोलते हैं, और न्यूरॉन के नाम से ही आप इसको याद रखोगे तो ज्यादा बेहतर है। नर्व सेल भी आप बोल सकते हो, तो नर्व सेल या फिर न्यूरॉन्स। तो अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों, ये एकदम ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर आपने ये चीज सीख लिया तो definitely you will understand what do you mean by coordination in human beings and कैसे होता है। तो जिस प्रकार मैंने बोला कि मुझे हाथ से कुछ लिखना है, तो मेरे ब्रेन ने क्या बोला, सिग्नल भेजा। एक ब्रेन ने क्या किया, सिग्नल भेजा कि ये ब्रेन समझ लो सिग्नल भेजा होगा, आया होगा, यहां पे आया होगा, हाथ पे आया होगा, यहां तक मेरे हैंड में गया होगा, पाम में आया होगा, मैंने लिखा होगा, करेक्ट है दोस्तों। तो वो जो सिग्नल जा रहा है वो एग्जैक्टली कैसे जा रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। तो वो जाता है because of nerve cells and neurons, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर, ब्रेन के अंदर लगभग 100 बिलियन न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं। जस्ट इमेजिन दोस्तों, 100 बिलियन मतलब कितना होता है, एक बिलियन मतलब ही 100 करोड़ होता है, ठीक है ना। तो आप सोचो 100 मल्टीप्लाई बाय 100 करोड़, तो इतने ज्यादा न्यूरॉन्स प्रेजेंट है। Neurons is nothing but a type of cell, जैसे नाम से ही बोल दिया मैंने नर्व सेल है, तो वो क्या एक सेल है। जैसे कि पूरा का पूरा शरीर हमारा सेल से बना हुआ है, उसी तरह हमारे शरीर में नॉर्मल जो सेल्स जो टिश्यू बनाते हैं उसके अलावा एक और टाइप का सेल्स होता है जिसको बोलते हैं नर्व सेल्स, जो कि हमारे ब्रेन से कनेक्टेड होता है with respect to the organs. तो होता क्या है, होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, ये चीज बहुत आपको इंपॉर्टेंट लगेगा। तो होता क्या है कि जब भी हमारा कोई ब्रेन जो है सिग्नल भेजता है, ब्रेन सिग्नल भेजता है तो क्या होता है यहाँ पे, या फिर उल्टा भी बताऊंगा आपको। तो ब्रेन सिग्नल भेजता है तो वो सबसे पहले आता है ये डेंड्राइट्स के पास। ये जो ऐसे वायर जैसे स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं, ये क्या होते हैं, एक तरीके से नर्व्स एंडिंग्स होते हैं जो कि डेंड्राइट्स लेके आता है। ये तो उसका न्यूक्लियस है जो उसको कंट्रोल करेगा। ये एक सेल है, ये पूरा एक पूरा का एक सेल है। जैसे सेल का आपने स्ट्रक्चर इस प्रकार ही देखा होगा आज तक, ये सेल, ये इसका न्यूक्लियस, ऐसे ही देखा होगा ना आपने अभी तक। लेकिन ये भी एक सेल है, इस, इस प्रकार उसका शेप है दोस्तों। तो आप बोल सकते हो कि जो न्यूरॉन्स होते हैं या फिर ये सबसे लार्जेस्ट सेल होते हैं हमारे पूरे शरीर में, सबसे लंबे सेल माने जाते हैं कौन? न्यूरॉन्स। हमारे पूरे शरीर में सबसे लंबे सेल जो है वो न्यूरॉन्स ही माने जाते हैं। तो क्या होता है कि ब्रेन हमारा सिग्नल भेजता है, वो सिग्नल्स क्या होता है? इंपल्स के फॉर्म में होता है। इंपल्स इसको बोलते हैं, हमारा बायोलॉजिकल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं इंपल्स। तो आपको याद रखना है कि ब्रेन हमारा इंपल्स भेजेगा, यानी कि सिग्नल्स भेजेगा, वो सिग्नल्स को रिसीव कौन करेगा? डेंड्राइट्स। डेंड्राइट्स यहां से पास करेगा, ये एक सेल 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 जुड़ा जुड़ा जुड़ा, इसके बीच में नोड्स होता है, इसको बोलते हैं नोड्स ऑफ रैनवीर। वो क्या होता है ये सब आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे दोस्तों, तो आपको बस याद रखना है नोड्स ऑफ रैनवीर होता है। फिर यहां से वो जाता है हमारे एक्सॉन के टर्मिनल से, फिर ये जो एक्सॉन टर्मिनल होता है उसके बाद वापस से ये डेंड्राइट शुरू हो जाता है। तो एक्सॉन टर्मिनल से एक जंपर होता है, वहां से जंप करके सिग्नल्स जाते हैं, यानी कि इंपल्स जाते हैं दूसरे डेंड्राइट्स, वापस से नया न्यूरॉन्स। तो ऐसे ही चलते चलते मतलब यहां से लेके यहां तक कितने न्यूरॉन्स फैले होंगे, तो वो जो इंपल्स जो ब्रेन ने भेजा, जो मुझे करवाना है, जो मेरी इच्छा से हो रहा है, जो मेरा वॉलंटरी एक्शन है, जो मैं अपने मर्जी से करवा रहा हूं, वो सिग्नल्स जाएंगे हाथों तक with the help of these neurons. तो वो पूरा इंपल्स को बिजली जैसे जाती है ना दोस्तों, वैसे ही वो सिग्नल जाते हैं यहां से यहां, फिर वो उधर से वापस से ये शुरू हो जाएगा, नया नया करते करते कब तक चलेगा, जब तक वो जहां पे पहुंचाना चाहता है वहां तक ना पहुंचा दे। तो इवन एवरी एक्शन, मेरा एक होठ हिल रहा है, मेरी पलक झपक रही है, मेरा डाइजेशन हो रहा है, मेरा हार्ट धड़क रहा है, हर चीज में न्यूरॉन्स का वजह से ही ये चीज पॉसिबल हो रहा है। तो it is all because of these neurons. तो आपको ये चीज याद रखना है, ठीक है। तो न्यूरॉन सेल्स या फिर नर्व सेल्स अगर मैं बात करूं, और न्यूरोलॉजिकल सेल्स जो होता है ये साथ ही में नर्व्स बनाते हैं अलग अलग तरीके से, और ये इंपल्स को लेते हैं एंड इसको इंपल्स को इंफॉर्मेशन जो होता है उसको ट्रांसफर करते हैं डेंड्राइट्स के पास, डेंड्राइट से न्यूरॉन्स के पास ट्रांसफर होता है। उसके बाद वो पूरा ये जो टाइप का सेल है इसको हम लोग बोलते हैं श्वान सेल्स, ठीक है ना, श्वान सेल्स बोलते हैं इसको। तो श्वान सेल्स में आते हैं, धीरे धीरे एक्सॉन्स के पास आते हैं, एक्सॉन टर्मिनल यानी कि खत्म हो गया, एक्सॉन एंड हो गया यहाँ पे। फिर एक्सॉन एंड होगा तो वापस से एक नया न्यूरॉन आएगा, तो उसके सामने फिर से डेंड्राइट्स आएगा, डेंड्राइट्स से फिर से ये ट्रैवल करेगा, और कब तक ट्रैवल करेगा, जब तक वो हाथों तक सिग्नल नहीं पहुंचा दे। और इसी प्रकार जो होता है दोस्तों, इंपल्स एक जगह से दूसरे जगह वो ट्रैवल करता रहता है, एंड ट्रैवल करने के वजह से दोस्तों वो क्या करता है, जो भी सिग्नल्स आएंगे उसको महसूस करेगा। अब सेम इसका उल्टा भी होता रहेगा कि अगर हाथों में किसी ने झटका दिया या फिर एक आग है, ठीक है ना, एक आग लग रहा है यहाँ पे, मैंने हाथ के उसके ऊपर आग रख दिया, जो कि एक टॉपिक है हमारा जिसको हम लोग बोलते हैं responsiveness to stimuli, या फिर उसको हम लोग बोलते हैं एक तरीके से रिफ्लेक्स एक्शन बोलते हैं, जो कि आगे आपका एक टॉपिक है, तो वो मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार उल्टा मूवमेंट होता है। तो ये हमारा अभी अभी का टॉपिक नहीं है, हम लोग का आगे का टॉपिक है, ये हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे। ये तो आपने समझ लिया कि कोऑर्डिनेशन कैसे हुआ, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या था उसमें, न्यूरॉन्स, नर्व सेल, ये मैंने आपको बता दी कि क्या होता है एंड किस प्रकार वो इंपल्स को लेता है, यानी सिग्नल्स को लेते हैं एंड वो ट्रांसफर करता है, जो कि मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको बताया, ठीक है ना, क्योंकि आपका बेसिक पढ़ना है, आपको इलेवंथ में हो, सॉरी नाइन्थ में हो, बेसिक पढ़ना है। जब आप इलेवंथ में जाओगे तब थोड़ा और डीप में पढ़ोगे, क्योंकि एक चैप्टर है वहां पे भी ऑलरेडी, तो और थोड़ा डीप में पढ़ोगे। लेकिन दोस्तों उम्मीद करता हूं कि किस प्रकार हमारा न्यूरॉन्स कैरी कर रहे हैं ये सब आपको समझ में आ गया। तो जो भी चीज आप कर रहे हो, बोल रहे हो, खा रहे हो, हंस रहे हो, हर चीज में दोस्तों न्यूरॉन्स का ही खेल है, और वो इंपल्स को भेजता है ब्रेन, ब्रेन से ऑर्गन्स तक, ऑर्गन से ब्रेन तक, और ये कंटिन्यूअसली फ्लो होता रहता है एंड ये सभी चीज़ को कंट्रोल हमारा ब्रेन करता है। इतना आपको ये चीज़ याद रखना है। क्लियर दोस्तों? तो यही था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक जिसका नाम था कोऑर्डिनेशन। तो कोऑर्डिनेशन प्लांट्स में किस प्रकार हो रहा है, एनिमल्स यानी कि ह्यूमन बींग्स में किस प्रकार हो रहा है with the help of neurons. ये डायग्राम भी आपको याद रख लेना है दोस्तों, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जरूर से पूछता है ऐसा डायग्राम, तो जरूर से कर लेना दोस्तों ये सभी चीज। और आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है, आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है, जिसमें मैंने पूरा का पूरा कोऑर्डिनेशन आपका खत्म कर दिया है। जल्द मिलेंगे आपके सामने एक और नए लेक्चर, लेक्चर नंबर 4 में, जिसमें आपको और भी बेहतरीन टॉपिक्स एंड साथ ही में आपको बताएंगे कि न्यूरॉन्स जो है वो कौन से तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, नर्वस सिस्टम तीन प्रकार के कौन से होते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको भी एक्सप्लेन कर दूंगा, तो ध्यान से देखिएगा, इंतजार कीजिएगा बस थोड़े देर होगा ताकि हम लोग अगला लेक्चर फटाफट लेकर आ जाएंगे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.